कि प्रेश्ट फ्रेंग चायनल वेश्टीज अगे प्रोडक्स अच्छ प्रेंग कर दो से अगिन अगलों अग्री नाटेप अग्री नानो तैप अग्री नानो टैप हम कहती में कैसे यूज़ करते है और इस Agri Nanotech के हम क्या benefits है क्या फाइदे है ये देखने वादे तो चलिए चलते है Agri Nanotech के फाइद जानने के लिए तो चलिए आज देखते है West Beach Agri Nanotech के क्या फाइदे है सबसे बहुत है Agri Nanotech 16 टाइप्स के nutrients है इसमें जो हम खेती को nutrients देते है उनमें से ये solar type के nutrients हमको मिलते नहीं लेकिन West Wing Agri Nanotech अगर आप यूज़ करते है तो ये solar type के powerful nutrients आपके खेती में आपके जो फसल है उसको बढ़ाने के काम करते है उसके बाद में सब लोग जो है अपने खेती में सिर्फ यूरिया, DAP, SSP देते हैं ये solar micronutrients उनमें से अपने खेत को मिलते नहीं और इसके कारण हमारे पौदों की जो ग्रोथ है वो कम होती है उसके बाद में जो main nutrients है जैसे zinc, carbon, calcium या nutrients इनमें से हम हमारे पौदों को मिलते नहीं है तो अगर हम agri nanotech देते हैं तो ये पौदे zinc, carbon, calcium जैसे nutrients उसमें से absorb करके वो पौदों की ग्रोथ ज्यादा होती है agri nanotech एक micronutrients है और यहाँ पौदों के ग्रोथ में सबसे बढ़िया काम करने वाला जो nutrients है agri nanotech का चौथा जो फायदा है पत्तों में जो chlorophyll होता है वह बढ़ाने का काम हमारा agri nanotech करता है chlorophyll की मात्रा बढ़ाने का काम agri nanotech करता है फल सब्कियों की shelf value बढ़ाता है जो भी फल दो या तीन दीन उसकी shelf value है वो बढ़ा कर चार या पाच दीन करता है इस तरह से अगर आप अपनी खेती में agri nanotech यूज करता है तो आपका पौधा जो है शक्तिशाली बनने के बाद आपका production जो है वो increase हो जाएंगा so agri nanotech यूज किजिए विश्यू वाइंगा